दोस्तो, 2024 में इंडिया में लोकसभा के इलेक्शन होंगे, मेड़ ओफ मई में तो यह सीधी टक्कर होगी, अब दोस्तो, सोचने वाली बात यह है कि अगर BJP या NDA अगर जीती है, 2024 के इलेक्शन तो उस ताइप PM कौन बनेगा, प्रधान मंतरी कौन बनेगा अभी हम सिर्फ यह इस पर बात करें कि अगर NDA यानी BJP अगर जीती है, तो उनकी तरफ से कौन प्रधान मंतरी बनेगा तो दोस्तो इस लिस्ट में सबसे आगे जो नाम चल रहा है, वो योगी आदित्यनात का नाम चल रहा है, इसमें नितिन गटकरी का भी नाम है और थोड़ा बहुत नाम इसमें अमिश्चा के, लेकिन पब्लिकली अमिश्चा को उतना acceptance नहीं मिलेगी as a PM, लेकिन हाँ, पब्लिक में काफी अच्छा नाम है अभी योगी आदित्यनात का, लोग उम्मीद भी कर रहे हैं कि हो सकता है वो प्रधान मंतरी बने, और नितिन यूपी को जादा है, अभी यूपी को कुछ और सर्व करें पास साल और यूपी को थोड़ा सा और आगे ले जाए, systematic करें यूपी को, तो उसके बाद वो national politics में आए, हाला कि उनका रोल है national politics में, लेकिन as a PM अभी ना आए, अभी यूपी को वो ना छोड़े, अब दोस्तो इसी बीच एक नाम और काफी चर्चाओं में आज कल, जो सामने उभर कर आ रहा है, और दोस्तो वो नाम है S.J.Sankar का, एस जाए शंकर अभी currently हमारे foreign minister है, और आप लोग आये दिन इनको TV पे देखते होंगे, इनको बोलते हुए और कैसे ये सामने वाली party यानि जो सामने व मोधी जी की गॉर्मेंट थी उस टाइम ये foreign security थे उससे पहले ये Indian foreign services में रह चुके हैं और इन्होंने कई countries में इंडिया को serve किया है इंडिया को represent किया है तो इनका काफी अच्छा as a deployment काफी अच्छा track record है इनका दोस्तो दोस्तो 2014 में जब मोदी जी की गौवर्मेंट बनी उस टाइम से लेकर के ही ये मोदी जी के काफी फेवरिट रहें अब मोदी जी के फेवरिट इसलिए रहें क्योंकि इनमें क्वालिटी बहुत हैं अब दोस्तो जब से ये फोरेंट मिनिस्टर बने है ये अपने भाषणों के लिए जाने जाते हैं और जो इंडिया के जियो पॉलिटिकल अभी एक स्ट्रॉंग पोजिशन बनी है पूरे वर्ल्ड में वो हर किसी ने दिखा है दोस्तो चाहे वो यूक्रेइन रशिया का वार हो यूक्रेइन रशिया के वार में वेस्ट ने जो वेस्ट कंट्रीज हैं अमेरिका एरोपेन यूनियन यूके सबने कितना प्रेशर बनाया एंडिया पर कि भाई आप रशिया के अगेंस्ट बोलो रशिया से ओयल मत परचेस करो आप हमारे साथ आके खड़े हो आप लोग हमारा सपोर्ट नहीं करते लेकिन नहीं दोस्तों इन्होंने इस प्रेशर को ऐसे कंट्रोल किया उसको एब्जॉर्व किया और वेस्टन कंट्रीज को एक शीशा दिखाए कि भाई अगर हम रशिया से तेल खरीतते हैं तो सबसे यादा अगर कोई रशिया का तेल खरीतता या गयास खरीतता तो यह यूरोप है तो यह बेब आधि साथ है जो यह इक्रीन वाला पार्ट है या रसिया के साथ इन towel उन्हें अपने रिलेशन कश को काफी अच्छे से बैलेंस रखा है इंडिया के जली से माजा भिया अब दोब तोइस the future को अफ्रेंट आके इन्होंने बिल्कुल लताड़ा है चाइना को सामने आकर इन्होंने गाली दी है गाली इंदा सेंस उसको उसकी आउकात दिखाई है और दोस्तों देखने वाली बात है कि 2019 के बाद इंडिया जो जियो पॉलिटिकल इतना स्ट्रॉंग हुआ है इंडिया की एक धमक है जो पूरे वर्ल्ड में और मोदी जी ऐस वर्ल लीडर जाने जा रहे तो उसमें एस जैशंकर का बहुत बड़ा रूल है जो उनकी फॉरें पॉलिसीज रही है और खासकर चलो यह अकेले निया जिसके पीछे पूरी टीम है और मोदी जी का इनको एक तरफा सपो इसको आज तक इंडिया ने ऐसे बेबाग तरीके से कभी जवाब ने दिया जो अभी रिसेंट कुस टाइम से हम देख रहे हैं जैसा इंडिया एक स्टैंड ले रहा है एक पोजिशन ले रहा है इवन क्वार्ड आप देख लिजे चाइना के अगेंस्ट क्वार्ड है तो इस वीडिया एक अलग लेवल पे अभी है और वेस्टन कंट्रीज को जवाब देना भाई चाइना को जवाब देना एवन रश्या को समझाना तो दोस्तो लास्ट वे मैं यह होंगा कि हमारी यही उम्मीद है कि 2024 के बाद इंडिया को एक ऐसा पीम मिले जो इंडिया को एक लेवल पे ले जाए तो दोस्तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ और आप किसको एजब पीम देखना चाहते हैं 2024 के बाद मुझे कमेंट करके इस वीडियो में जुरूर बताइए थैंक्यू दोस्तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और हमारे च किणियो करनी लेखने कर दिंक着व।